मेरी आपसे इल्तिजा है, आप इस्लामिक YouTube इन्फ्लुएंसर बनो। मे बी आपके फॉलोअर्स चार मिलियन से वन मिलियन हो जाएंगे। Most of the social media पे ऐड देना हराम है। आपके चैनल पे लड़की आ जाएंगी, छोटे छोटे कपड़े में आ जाएंगी, अरे क्यों मुझे जहन्नुम में जा रहे भाई। मेरे YouTube social media पे नो मोनेटाइजेशन। मेरे हिसाब से YouTube से हराम कमाई हराम है।
अगर YouTube channel की वीडियो में बेपर्दा ख़वातीन की वीडियोज़ और क्या लिखा हुआ है तखरीब किस्म के मवाद पर मुश्तमिल हों तो क्या ऐसे चैनल की कमाई जायज़ होगी? बीसियों दफ़ा ये मसला मैं बता चुका हूँ कि YouTube जो आपको पैसे देता है, जो मोनेटाइजेशन पे जो ऐड चलाता है, वो लड़कियां नचाने के पैसे नहीं देता, किसी कंपनी की प्रोडक्ट को प्रमोट करने का के पैसे देता है वो, समझ रहे हो? अगर इश्तिहार ही लड़कियां नचाने का है, किसी फिल्म का इश्तिहार चला रहे हैं, शराब का इश्तिहार चला रहे हैं, उसकी अर्निंग हराम है, क्योंकि नाजायज़ चीज़ को प्रमोट करना। आप आप चैनल दिया किए हो कि शराब का इश्तिहार चलाने के लिए, फिल्मों का इश्तिहार, तवाइफों के नाच दिखाने के लिए, तो तो नाजायज़ चीज़ ही को प्रमोट किया जा रहा है। एक ये हो रहा है कि प्रमोट किसी जायज़ चीज़ को किया जा रहा है, उसका तरीका गलत है। जैसे आप अपनी दुकान में किसी लड़की को बिठा दो मोबाइल बेचने के लिए, तो लोग उस दुकान में ज्यादा जाएंगे ना, क्या ख्याल है? अबे अपनी मोबाइल की शॉप में दाढ़ी मूछों वाला बगले बगले बड़ी भी हो, उसको बिठा दो आप, दाढ़ी भी हो, मूछें भी खूब स्पीड से बढ़ रही हो, पसीने की बदबू भी आ रही हो, वही मोबाइल वो बेच रहा है। और दूसरी दुकान में आप बिठा दें किसी हसीना को, किसी हसीना को बिठा दें जो बेपर्दा भी हो, समझ रहे हो? अब लोग उसके चक्कर में किधर को जाएंगे, कौन सा मोबाइल ज्यादा बिकेगा? लेकिन किसी ने हसीना बिठाई इस चक्कर में है। तो अब क्या होगा, अब अगर कोई वहां से आईफोन खरीदेगा तो क्या उस आईफोन की आमदन को हराम कहा जाएगा? भाई वहां भी आईफोन के पैसे ले रहा था, यहां भी किसके पैसे ले रहा है? आईफोन बिक रहा है, तो आईफोन की कीमत हराम नहीं होगी। ये अमल हराम है कि तू कमबख्त, तूने लड़की इस, इस नीयत से क्यों बिठाई है और ऐसे बेहुदा ड्रेसिंग में क्यों बिठाई है कि सारे इस ड्रेसिंग के चक्कर में इधर को आ रहे हैं। ये अमल हराम है, नाजायज है, गुनाह कबीरा है, लेकिन आमदन ना उसकी हराम है और ना इसकी, क्योंकि आमदन लड़की दिखाने की नहीं ली जा रही है, जो पैसे मिल रहे हैं वो पैसे आईफोन के बदले में मिल रहे हैं। समझ में आ रही है बात? तभी हम कहते हैं ना बाकायदा प्रॉपर जब तक कोई आलिम मुफ्ती ना बनाओ वो मसाइल बताने का अहल नहीं है। आमदन जिस चीज की आ रही है। तो अब होता ही है कि YouTube को जब आपने अपना चैनल मोनेटाइजेशन के लिए दे दिया तो वो देना एग्रीमेंट ये नहीं होता कि लड़कियां नचवाने के लिए हम आपको दे रहे हैं। वो एग्रीमेंट ये होता है कि मुख्तलिफ कंपनियां अपनी प्रोडक्ट को प्रोमोट करना चाहती हैं, जिसमें शैम्पू की कंपनी भी है, साबुन की कंपनी भी है, खुशबू की कंपनियां भी हैं, बहुत सारे ऐड चल रहे होते हैं।
तो उस एड को दिखाने के, ताकि उस आप उस कंपनी की प्रोडक्ट को पब्लिश करने का जरिया बने, इस मार्केटिंग के पैसे मिल रहे होते हैं आपको। अब उस मार्केटिंग का जो तरीका है वो तरीका गलत है। वो क्या है कि कंपनियां जो एड बनाती हैं उसमें लड़कियां दिखाती हैं ताकि लड़की के चक्कर में लोग आए और शैम्पू दे, देख लें इस बहाने। तो ये इश्तिहार बनाना नाजायज अमल है, समझते हो कि नहीं समझते? लेकिन उसकी अर्निंग हराम नहीं होगी। अर्निंग उस प्रोडक्ट को प्रमोट करने की गूगल ले रहा है और उसी में से आपको भी कमीशन दे रहा है, तो इसलिए Youtube की मोनेटाइजेशन की अर्निंग हराम नहीं होगी। हां, आप ये कह सकते हैं कि अर्निंग हराम नहीं है, लेकिन लड़कियां दिखाने का गुनाह तो मिल रहा है ना। तो इस मसले को आप अच्छी तरह समझें। अगर दुकान आपकी है और आपने खुद वहां लाके मोबाइल बेचने के लिए लड़की बिठा दी है तो मोबाइल की आमदन तो हलाल होगी, लड़की बिठाने का गुनाह आपको होगा। लेकिन अगर आपने दुकान रेंट पे दी हुई है कि भाई आईफोन बेचो इसमें, और जिसको रेंट पे दिए उसने आपकी परमिशन के बगैर लड़की लाके बिठा दी, तो फिर ये उसका गुनाह है, ये आपके सर पे नहीं आएगा। तभी हम कहते हैं ना किसी आपने किसी को किराए का घर दिया रहने के लिए, उसमें फिल्में देख रहा है बैठ के, तो मालिक मकान को थोड़ी गुनाह मिलेगा इससे। भाई आपने रहने के लिए दिया है, ये उसका अपना जाती अमल है। तो कंपनी जो इश्तिहार बना रही है, लड़कियां नचा के प्रोडक्ट को प्रमोट कर रही हैं, ये इश्तिहार बनाना भी नाजायज है और गूगल का इसको आपके चैनल पे चलाना भी क्या है, नाजायज है। लेकिन आपको गुनाह इसलिए नहीं मिलेगा कि ये आपके कहने से ना गूगल चला रहा है, ना वो कंपनी इश्तिहार आपके कहने से बना रही है। आपने जो उसको दिया है, बेसिक जिस काम के लिए दिया वो काम क्या है भाई, कंपनियों की प्रोडक्ट को प्रमोट करना, ये काम बजाते खुद जायज है। जैसे आपने किसी को अपनी दुकान शराब के लिए नहीं दी है, आईफोन बेचने के लिए दी है, एक हलाल काम के लिए दी है। अब हलाल काम वो कर रहा है लेकिन उसको प्रमोट करने के लिए लड़कियों का इस्तेमाल कर रहा है, तो इसमें दुकान का मालिक भी गुनाहगार नहीं है, ना वो गुनाहगार है जिसने आईफोन उसको बेचने के लिए दिया। गुनाहगार वो है जो बेचने के लिए खुद से ही गलत तरीका इस्तेमाल कर रहा है। समझते हो कि नहीं समझते? तो ये मुफ्तियों का काम है किसी चीज के बारे में फतवा देना कि हलाल है या हराम है। आजकल जिस कमबख्त को कुछ भी नहीं आता ना, वो मुफ्ती बन के फतवा दे रहा होता है। इसी वजह से हम ये कहते हैं कि कुछ इश्तिहारात नाजायज भी चला देता है गूगल। शराब का इश्तिहार चला दिया, सूदी बैंक का इश्तिहार चला दिया, उसको प्रमोट, तो ये तो प्रमोशन ही हराम है ना। तो इसमें फिर क्या होता है कि आपकी हलाल में कुछ हराम शामिल हो जाता है। इसकी मिसाल ऐसे जैसे आपने आईफोन बेचने के लिए दुकान दी थी, लेकिन उसमें शराब भी बेच रहा है, वो शराब भी बेच रहा है, आपकी परमिशन नहीं है लेकिन वो बेच रहा है, तो फिर क्या कहा जाएगा भाई इसमें तो चूंकि मिक्स सारे काम हो रहे हैं तो कुछ ना कुछ परसेंटेज आपको एहतियातन, ये भी हम एहतियातन कहते हैं, इसमें भी अगर ज्यादा डेप्थ में जाएं तो यकीनी तौर पर यह भी वाजिब नहीं है, क्योंकि आप आपके आपने इस काम के लिए दी नहीं है उसको, लेकिन फिर भी हम एहतियातन कहते हैं क्योंकि अलग अलग चीजों का कमीशन आपको मिल रहा है। तो बाकायदा हर इश्तिहार चलाने का किराए पे दुकान तो आपने दे दी ना एक दफा, यहां तो हर जब भी कोई चीज बिकेगी उसका कमीशन आपको दिया जाएगा। तो अगर शराब बिक रही है उसका कमीशन, तो फिर वो तो हराम है। तो Youtube पे जब नाजायज आपका एड चलेगा तो वो आपकी अर्निंग में हराम शामिल हो रहा है। इसलिए हम ये कहते हैं कि जब आपकी Youtube की अर्निंग आए तो उसमें चंद फीसद, कोई कहता है पांच फीसद, कोई कहता है दस फीसद, कोई कहता है ढाई फीसद, तो एक लमसम अंदाजे से कम से कम पांच फीसद सदका कर दिया करें उसमें।